अगर आप भी aadhar number से अपना aadhar card download करना चाहते हैं तो इस वीडियो को पूरा देखें। इसमें मैं आपको ऐसी स्टेप्स बताऊंगा जिसके माध्यम से आप सिर्फ aadhar number आपको डालना है और आपका जो aadhar card है वो कुछ ही सेकंडों के अंदर आपके सामने आपके मोबाइल फ़ोन से आप उसे download कर सकते हो। इसका क्या प्रोसेस रहेगा, किस वेबसाइट पर आपको इसको डालना है, कहाँ पर आपको aadhar number डालना है और कैसे यह download होगा, वह पूरा प्रोसेस मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ। दोस्तों, मैं विजेंद्र सिंह, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel hawalatechsupport में। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। दोस्तों, अगर aadhar card में आपका मोबाइल नंबर लिंक नहीं है तो आपके सामने समस्या खड़ी हो जाती है कि आप किस प्रकार से अपना जो aadhar card है उसको download करें, क्योंकि अगर आपके aadhar card में मोबाइल नंबर लिंक नहीं है तो आपका जो aadhar card है वह download नहीं होता है। तो इस स्थिति में समस्या यह खड़ी हो जाती है कि जो आधार सेंटर है वहाँ पर भी अगर हम जाते हैं तो तीन से चार दिन का टाइम, तीन से चार दिन का समय हमें वहाँ पर लग जाता है, तब जाके aadhar card में हमारा मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड हो पाता है और उसके बाद हम जो अपना aadhar card है उसे download कर सकते हैं। लेकिन इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसा तरीका बताने वाला हूँ, एक ऐसी वेबसाइट बताने वाला हूँ जो कि आधार की ऑफिशियल वेबसाइट है। उसी वेबसाइट के माध्यम से आपको अपना जो आधार है, जो आपका आधार जिसमें मोबाइल नंबर लिंक नहीं है, केवल आपको aadhar number डाल के download करके दिखाऊंगा। तो वीडियो को पूरा देखें। तो download करने के लिए आपको सबसे पहले क्या करना है, गूगल क्रोम ब्राउज़र में आपको आना है और यहाँ पे आपको जो आधार की ऑफिशियल वेबसाइट है UIDAI, यह आपको टाइप कर देना है। यह टाइप करके आपको सर्च वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप सर्च वाले ऑप्शन पर क्लिक करते हो तो इसकी जो ऑफिशियल वेबसाइट है फर्स्ट नंबर वाली, इस वेबसाइट पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस वाली वेबसाइट पर क्लिक करते हो तो आपके सामने कुछ इस तरीके का इस साइट का जो इंटरफेस है वो आपको शो होगा। आप देख सकते हो यहाँ पे यह जो आधार की ऑफिशियल वेबसाइट है, इसी वेबसाइट पर मैं आपको सिर्फ aadhar number से आपका जो aadhar card है उसको download करने का तरीका बताने जा रहा हूँ, जो कि शायद आपने कभी भी देखा ही नहीं होगा। तो इसके लिए आप इसको स्क्रॉल डाउन कर सकते हैं। यहाँ पे जैसे ही आप स्क्रॉल डाउन करोगे तो यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलता है download आधार का, यह वाला ऑप्शन, इस वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करते हो तो आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस शो हो जाता है, जो कि आप देख सकते हो। यहाँ पे आपको आपका जो भी aadhar number है वह aadhar number आपको यहाँ पे डाल देना है। aadhar number डालने के बाद आपको यहाँ पे कैप्चा कोड फिल करना है, यह वाला कैप्चा कोड फिल करने के बाद आप नीचे देख सकते हो यहाँ पे फेस ओथ वाला जो ऑप्शन दिख रहा है, इस वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है।
उसके बाद आपको नीचे जो ऑप्शन मिल रहा है फेस ऑथ वाला, इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करते हो तो यहाँ पे आपके सामने कुछ इस तरीके से फेस शो होता है। यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे आप स्क्रॉल डाउन करोगे तो यहाँ पे आपको ओके वाला ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ से आपको ओके वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। एक बार इससे पहले मैं आपको बता देता हूँ कि इसमें आपको क्या-क्या करना है। यहाँ पे दिखाया गया है कि आपको इसमें जो लाइटिंग है वो आपको सही रखनी है, मतलब ज़्यादा भी नहीं रखनी है, कम भी नहीं रखनी है। इसके अलावा जो आपका फेस है वो सही दिखना चाहिए। आपका जो कैमरा है मोबाइल का उसको आपको अलो करना होगा और ओके पर क्लिक करना होगा। इसके अलावा जो आप यहाँ पे देख सकते हो, अगर आपके आधे फेस पर लाइट है और आधा फेस आपका डार्क है तो यह एक्सेप्ट नहीं करेगा, यह वाला भी एक्सेप्ट नहीं करेगा, ओनली यह वाला फेस आपका चलेगा। तो यहाँ पे आपको ओके वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप ओके वाले ऑप्शन पर क्लिक करते हो तो आपको वापस से इस साइट पर रिडायरेक्ट किया जाता है। तो चलिए हम यहाँ पे एक बार वेट कर लेते हैं। आप देख सकते हो यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिल रहा है, please bring your face near to camera. यहाँ पे फ़िलहाल मेरे पास ऐसा कोई aadhar card नहीं है जो मैं आपको download करके बता दूं। मैं मेरा भी download करके नहीं बता सकता। इसी प्रकार से आपको जो भी आप download करना चाहते हो aadhar card, उसका कैंडिडेट का आपको इसमें चेहरे की फ़ोटो आपको लेनी है और आपका जो aadhar card है वो ऑटोमेटिक download हो जाएगा। आपको यहाँ पे लिखा हुआ आ जाएगा your electronic copy of Aadhaar will be downloaded. जैसे ही जो के चेहरा है, जिस भी aadhar number का आप चेहरा लगाओगे वह तुरंत download, जो उसका aadhar card है वह download हो जाएगा। और इस प्रकार से आप सिर्फ aadhar number डाल के किसी का भी aadhar card निकाल सकते हो।